और चली रुक करेंगे एक बड़ी खबर का हातरस खादसे पर पहली बार बोले बाबा साकार हरी हादसे में जान गवाने वालों से स्तमवेदना ये कहना है बाबा का मैं बहुत पहले समागम से निकल चुका था और वकील एपी सिंग ने जारी किया है बयान अब पहली बार बाबा का बयान सामने आया है उड़ोंने कहा कि मैं बहुत पहले इस कारेकरम से निकल गया था और वकील एपी सिंग ने ये बयान जारी किया है और जार जवानकारी के साथ में सुशील पांडे जुड़ गए हैं सुशील कल जो तस्वीरे सामने आये उन तस्वीरों में साफ दिखाई दिया कि जब बाबा का काफिला वहां से गुजर रहा था उसी के पीछे भीड भागी और धक्का मुकी हुई जिसके बाद में ये ब सिंग है उनके माध्यम से जो घटना के खुद जो बाबा है नारायन संकर हाई उनकी तरफ से ये स्टेट्मेंट जारी किया गया है और उन्होंने कंडोलेंस बेक्ट किया है कि उन्हें बहुत दुख है और वह बहुत पहले ही निकल गयते लेकिन जो खायर हुए है या जो म पा रही है कि क्या हजो घुरूजी है हो एक माध्यां के से काहिसल बिजवा रही है जो जानकारी है उस जानकारी के मितमिक है पहला स्टेट्मेंट आत्रस मामले में जो मुख्य जारी है उनके द्वारा बेग जा लेकिन सुशील जो स्टेटमेंट जारी किया है इसके अलावा क्या कुछ और बड़ी बाते भी कही गई है लेकिन सुशील बहुत लोगों के मन में सवाल है कि बाबा के खिलाफ F.I.R. दर्ज क्यों नहीं की गई है इसको लेकर क्या इस्तिती इस पस्ट होती हुई नजर आरी कि आगे जाकी क्या बाबा के खिलाफ F.I.R. हो सकती है जी देखें उत्तरपरदेश के मुक्यवंत्री ने सिर्फे तार पर ये कहा है कि अगर इस पूरे मामले में जो भी इस मामले में कासूर वार होंगे उनको बगता नहीं जाएगा तो निशी तो उसे भविस्त में अगर लगता है उत्तरपरदेश सरकार को की बाबा के उपर आरोब बंते हैं और इस पूरे मामले में कहीं ना कहीं ना परवाही बरती गई है तो इसमें कोई दोड़ाय नहीं है कि जो बाबा है उनके उपर फाई आर नहीं होगा लेकिन अभ सित अवाम लोगों को कर रहा है कि आखिर बाबा जो अभी तक परा है कहा है कहा नहीं है उनके द्वारा एक लिसिंग के माध्यम से जो स्टेटमेंट आया है उसमें कंडोलेंस उनोंने जरू जाए वाकई में सुशिल अब सवाल कहीं सारे हैं कि जो बाबा कल से गायब था अब उस बाबा की तरफ से कि स्टेटमेंट दिया गया बयान जारी किया गया कि मैं तो बहुत पहले ही समागम से निकल गया था जानकारी देने के लिए बहुत शुक्रिया आपका